Hello friends, welcome to my channel. चलिए बनाते हैं मटर से एक टेस्टी सी रेसिपी जिसको महीनों तक स्टोर कर सकते हैं। और गर्मी आने वाली है तो मटर कम मिलते हैं मार्केट में, इसलिए हम ठंड में ही इसका जो है ऐसा रेसिपी बनाएँगे जिसका महीनों तक स्टोर कर सकते हैं। जिसके लिए मैंने एक कटोरी मटर लिया है, आप क्वान्टिटी अपने हिसाब से कम या अधिक कर सकते हैं। और उसी हिसाब मैंने दो से तीन बड़ी वाली इलायची ली है, दो चम्मच यहाँ मैंने जीरा लिया है, चार से पाँच यहाँ पे मैंने लौंग लिया है, दो बड़े चम्मच काली मिर्च है और जीरा है। उसे यहाँ पे एक कटोरी मैंने मूंग की दाल, जितना मटर है उसका आधा हमको मूंग की दाल लेनी है। मूंग की दाल को मैंने रात भर के लिए, आप चार से पाँच घंटे के लिए भिगो के रख सकते हैं। पहले हम मटर को ही बिना पानी ऐड किए इसको ग्राइंड कर लेंगे। एक से दो बार चलाते हुए, रुक रुक के हमें चलाना इसे, चलाते हुए मटर को पहले पीसने के पहले अच्छे से धुल लिया था मैंने। उसके बाद इसको ग्राइंड करके यहाँ पे देख सकते हैं, तो दरदरा ही हमें इसे बैटर तैयार करना है। दरदरा मैंने हल्का सा इसको दरदरा पीस लिया है। इसमें पानी बिल्कुल हमें ऐड नहीं करना है। सर यहाँ पे एक बाउल लिए, बाउल में हम मटर को ट्रांसफ़र कर लेंगे, पहले निकाल लेंगे और उसे ग्राइंडर में हम फिर मूंग की दाल में लिए उसका पानी निकाल लेंगे, पहले छान लेंगे अच्छे से। उसके मूंग की दाल को भी, मूंग की दाल में भी हमें पानी ऐड करके नहीं पीसना है, रुक रुक के एक से दो बार हम इसे, और जितना मटर लें उसका आधा ही हमें मूंग की दाल लेनी है। बहुत ही टेस्टी बनता है, आप इसे बना करके कम से कम सालों तक स्टोर कर सकते हैं। जो हमने मटर का मिक्सचर तैयार किया था उसमें ही हम मूंग की दाल का भी मिक्सचर डाल देंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। उसके बाद यहाँ ग्राइंडर में लिया, ग्राइंडर जो मसाले हमने लिए उस सारे मसाले को हमें दरदरा ही ग्राइंड करना है, बहुत ज़्यादा फाइन पेस्ट नहीं बनाना है। लौंग है, इलायची है, काली मिर्च है, जीरा है। आप चाहें तो कूटने वाली जो अदरक हम जिसे कूटे उससे भी आप हल्का सा इसे दरदरा कूट सकते हैं। बहुत ज़्यादा में नहीं, हल्का ही ग्राइंड करना है जिससे कि मसाले थोड़े से टूट जाएँ, वो फाइन पेस्ट नहीं बनाना है इसे। देख सकते हैं कि हल्का ही दरदरा मैंने कूटा है इसे। उसके बाद यहाँ पे जो हमने मटर का दाल का मिक्सचर रखा है उसमें मसालों को डाल करके अच्छे से मिला लेंगे। उसे यहाँ एक कटोरी यहाँ पे मैंने हरी धनिया, फ्रेश धनिया है उसको भी ऐड कर दिया है। इसमें हमें पानी, इसमें हमें बिल्कुल पानी और बिल्कुल नमक भी ऐड नहीं करना है। और अच्छे से चलाते हुए इसे हमें इतना फेंटना है जिससे कि इसमें काफ़ी एयर आ जाए। उसके साथ यहाँ पे हम एक एक छोटा चम्मच यहाँ पे हींग का भी डाल देंगे। हींग डाइजेशन के लिए भी अच्छा होता है और स्वाद भी इसमें अच्छा आएगा। अच्छे से इसको लगातार चलाते हैं, हमें कम से कम इसको पाँच मिनट तक अच्छे से फेंटना है जब तक इसमें काफ़ी एयर ना भर जाए।
कंटिन्यू इसको चलाते हुए सारी चीज़ों को कम से कम पाँच मिनट तक इसको लगातार एक ही डायरेक्शन में हमको फेंटते रहना है। काफ़ी ये फ्लफ़ी बनाना हमें। जितना हम इसको फेंटेंगे उतना ये फुला फुला रेसिपी बनेगी और बहुत ही टेस्टी बनता है ये। आप इसे बना कर कम से कम साल भर तक स्टोर कर सकते हैं। एयर टाइट डिब्बे में रख कर आप इसको साल भर तक स्टोर कर सकते हैं। ठंड के मौसम में मटर ज़्यादातर मिलता है, गर्मी में मटर कम मिलते हैं तो आप ठंड के मौसम में इसे बना सकते हैं। अच्छे से यहाँ पे देख सकते हैं कि हम अच्छे से यहाँ फेंट लिया मैंने, कम से कम पाँच मिनट तक इसे फेंटा है। उसके बाद मैंने एक थाली ली, प्लेट ली है। प्लेट में हम थोड़ा सा सरसों, हमें रिफाइन नहीं, सरसों के तेल का ही इस्तेमाल करना है और अच्छे से थाली में फैला लेंगे सरसों के तेल को। उसके बाद यहाँ पे छोटी छोटी गोलियाँ बना करके हमें जो मटर और दाल के मिक्सचर बना के रखे थे मसालों के साथ। छोटी छोटी इसकी थोड़ा गैपिंग करके गोलियाँ थाली में सारी थालियों में हम गोलियों को फैला लेंगे। छोटा छोटा अपने हिसाब से छोटा बड़ा बना सकते हैं इसे। थाली में अच्छे से इसको फैला लेंगे हम। उसके बाद यहाँ पे हम इसको कम से कम चार दिन तक धूप में सूखने देंगे। ये आप देख सकते हैं चार दिन के बाद इसका कलर कैसा हो गया है, काफ़ी ड्राई हो गया है। अंदर से ये ये थोड़ा खोखलापन हो जाए तो यानी काफ़ी अच्छे से सूख चुका है। अच्छे से सुखाने के बाद ही हम इसे एयरटाइट डिब्बे में भर करके रख सकते हैं। और जब भी आप चाहें तो उसमें सब्ज़ी में इसका इस्तेमाल कर सकते हैं हरी मटर का। अच्छी लगे तो लाइक से।